नमस्कार, Competition Community Case, Fast Track Revision Course में आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है पुक्राजगिरी और इस FTR Session में मैं डील कर रहा हूँ 36 गड़ सामान अध्यान सब्जेक्ट में मैं आपको यह भी बता दू कि FTR के अपने इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ प्रश्ण 36 गड़ के राइपुर संभाग से लेकिन सीधा प्रश्णों पे आने से पूर्व मुझे करनी है आप सभी से कुछ बात देखे, PSC प्रारंभिक परिक्षा मैं बात कर रहा हूँ CG PSC Pre 2020 की अब इस प्रारंभिक परिक्षा में अब देखा जाए तो 30 दिनों की बस अवधी लगभग बाकी है एक बात और कहना चाहूँगा कि CG PSC की तयारी तो आप सब बहुत जोरशोर से कर रहे होंगे ऐसी मैं आशा रखता हूँ और कामना भी यही है कि आप सभी इस अटेम्ट में इस परिक्षा को पास कर पाएं लेकिन इस परिक्षा में एक ऐसा ग्रे एरिया है या एक ऐसा कोण है जिसकी और हमारा ध्यान जो है वह उतना जादा आकरशित नहीं होता तो गत वर्षो के पेपर के अनलिसिस के बाद हमारी टीम ने यह पाया कि GS जो की है पेपर 1 में इस पेपर में अगर देखा जाए तो लगभग लगभग 10 प्रतिशत वेटेज है किसका तो करेंट अफेर्स का तो इसी आनलिसिस के पश्यात छात्रों के हित को ध्यान में रखते हुए 15 जनवरी 2021 को कॉम्पिटिशन कम्मूनिटी लॉंच करने जा रहा है कॉम्प्रिहेंसिव करेंट अफेर्स प्रोग्राम जिसमें हमने ये टार्गेट किया है कि न्यूनतम शुल्क में हम कराएंगे आपको कॉम्पिटिशन कम्मूनिटी की तरफ से करेंट अफेर्स की बिलकुल कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से तैयारी जिसमें आपको मैक्जिमम 25 घंटे देने हैं और मैं आपको बता दूँ इसमें 36 गड़ भारत और अंतरराष्ट्री करेंट अफेर्स से समबंधित सभी important topics को maximum इसी 25 घंटे के अंदर हम करा देंगे आपको कवर साथ ही आपको यह भी बता दूँ कि इसका PDF भी आपको उपलब्ध कराया जाएगा दूसरी बात और ध्यान में रखना कि यह कोर्स संपूर्ण रूप से आपको available 15 जनवरी 2021 को ही हो जाएगा इस कोर्स के संबंध में अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिये गए नंबरों पर कर सकते हैं संबंध तो यह हो गई आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी अब हम आजाते हैं अपने प्रश्नों पे तो आज का पहला प्रश्न है पुरा तात्विक स्थल रीवा 36 गड़ के किस जिले में स्थित है तो अपने इस वीडियो सीरीज में हमने अलड़ी 36 गड़ में बहुत से नवीन पुरा तात्विक स्थलो को देखा है उनही में से एक है यह रीवा तो देखिए यह जो मैप है यह दर्शा रहा है 36 गड़ के राइपुर संभाग को और खास कर इस जिले की बात करूँ तो यह है हमारा राइपुर जिला अब राइपुर जिले में कुछ तहसील हैं उनमें से एक है राइपुर इसके अलावा एक तहसील नाम है क्या तो नाम है आरगग ऐसा नहीं कि सिर्फ दो ही तहसील है तहसील और भी है मैं बात कर रहा हूँ राइपुर और आरंग अब आप सभी जानते हैं कि एक नाशनल हाइवे जो की जोडता है राइपुर को आरंग से कहलाता है एनेच त्रेपन या नाशनल हाइवे फिफ्टी थी और इसी एनेच फ नाम है रीवा क्या नाम है रीवा तो हमने क्या देखा राइपुर और आरंग को जोडने वाले नाशनल हाइवे फिफ्टी थी के उत्तर की ओर है यह पुरा तात्विक स्थल जिसका नाम है क्या तो नाम है रीवा अब प्रश्ण पर वापस आते हैं हमने क्या देखा है यह जो रीवा पुरा तात्विक स्थल है यह 36 गड़ के राइपुर जिले में है अब यह राइपुर दिया है किस में तो option B में तो इसी लिए इस प्रश्ण का सही उत्तर क्या होने वाला है तो होने वाला है option B राइपुर तो हमने क्या देखा? पुरा तात्विक स्थल रीवा जो है, वह चत्तिस गड़ के किस जिले में? तो चत्तिस गड़ के रायपूर जिले में. तो यह हो गया हमारा पहला प्रश्ण. अब हम आजाते हैं अपने दूसरे प्रश्ण पे. दूसरा प्रश्ण है, दामा, खेडा, क इससे संबंधित है. उप्शन क्या है? तो कबीर समुदाए, फिर है सतनाम समुदाए, फिर है राम नामी समुदाए. चौथा उप्शन है, इन में से कोई नहीं. तो देखिए, यह रहा हमारा रायपूर संभाग. अब रायपूर संभाग में एक जिला है जिसका नाम है बल इस सिंगा तहसील को आगे बिलासपूर जिले से जोड़ता है एक नाशनल हाईवे नाम है क्या? तो नाम है दामा खेडा. क्या नाम है इस गाउं का? तो नाम है दामा खेडा. इस दामा खेडा की अगर मैं बात करूँ तो यह संबंधित है 36 गड़ में कबीर पंथ से और यह असल में है कबीर पंथियों का एक तीर्थ स्थल. एक बात और बता दूँ. इसी डामा खेडा में कबीर पंथ के बारवे गुरु अग्र नाम साहिब. इन्हें अग्रदास साहिब के नाम से भी जाना जाता है इन्होंने कबीर मठ की स्थापना की थी. किस की स्थापना की थी कबीर मठ की स्थापना की थी कहां दामा खिडा में इसके अलावा गुरू अग्रनाम साहिब की समाधी भी इसी दामा खिडा में हैं तो हमने क्या देखा दामाखेडा सबसे पहले कहा है तो बलोधा बजार जिले में है उसके बाद देखा समबंद किस से है तो कभीर पंथ से फिर देखा बारवे गुरू अग्रणाम साहिब जी ने क्या किया यहाँ पर कभीर मठ की स्थापना की अब आते हैं प्रशन पर वापस क्या दिया है दाम a में और इसी लिए option a जो है हमारे दूसरे प्रश्ण का सही उत्तर होने वाला है, तो यह हो गया हमारा दूसरा प्रश्ण, अब हम आजाते हैं अपर तीसरे प्रश्ण पे, तीसरा प्रश्ण क्या है, तो इस प्रश्ण में हमें सही मिलान करना है, जिसमें एक और तो है उद् के माध्यम से है तो यह है 36 गड़ का धमतरी जिला अब धमतरी जिले से एक नदी का उदगम है क्या नाम है तो नाम है महा नदी कौन सी नदी महा नदी उदगम कहां से है तो धमतरी जिले के सिहावा परवत जिसका प्राचीन नाम और क्या तो सुक्ती मती परवत अब इसी महा नदी की एक सहायक नदी है नाम है क्या तो नाम है पैरी नदी कौन सी नदी पैरी नदी अब यह जो पैरी नदी है इसका उदगम कहां से है तो इस गरिया बंजले से और उदगम स्थल का क्या नाम है तो नाम है भाटी गड़ क्या नाम है तो भाटीगड असल में परवत है तो भाटीगड परवत और महा नदी और पैरी का संगम कहां पर तो ध्यान रखना राजिम में कहां पर संगम तो राजिम में इसके अलावा इसी गरिया बंद जिले से एक और नदी का उदगम है नाम है क्या तो नाम है सूखा नदी कौन सी नदी तो नाम है सूखा और यह जो सूखा नदी है इस नदी का उदगम कहां से तो ध्यान रखना गरिया बंद जिले के छुरा तहसील से किस तहसील से छुरा त इसके अलावा इस महा समुझले में एक परवत नाम है क्या तो नाम है रदन अब इस रदन परवत से उदगम है एक नदी का नाम है क्या तो नाम है लात नदी या महा नदी आगे चलकर पूर्व दिशा में मूरती है और आगे चंद्रपुर में इस लात नदी से बनाती है तो हमने क्या देखा महा नदी, महा नदी का उदगम सिहावा परवत या सुक्ति मती परवत, पैरी नदी उदगम भाटीगर, सुखा नदी उदगम चुरा, इसके बाद रदन, और रदन मैंने क्या बताया है, उदगम है किस नदी का, तो लात नदी का, अब आते हैं प्रश् लात नदी का उदगम है कहां से तो रदन पहाड़ी और भाटी गड़ पहाड़ी किस नदी का उदगम है तो पैरी नदी का तो देखिए पेर क्या बन गए तो A1 इसके बाद क्या है तो है B3 इसके बाद है C4 और फिर है D2 तो क्या पैर बन गए A1 फिर B3 उसके बाद है C4 और D2 अब अगर इसका मिलान करें हम दिये हुए options से तो देखिए option A में ही दिया है A1 B3 C4 और D2 और इसी लिए यह जो option A है यह सही उत्तर होने वाला है हमारे तीसरे प्रश्न का तो यह हो गया हमारा तीसरा प्रश्न और इसके बाद हम चलते हैं अपने चोथे प्रश्न अब जो चौथा प्रश्न है, इस प्रश्न पे हमें क्या करना है, तो फिर से सही मिलान करना है, जहां एक और परियोजनाएं हैं, वही दूसरी और है जिले, अब परियोजनाओं में देखिए, पहला है पेनरावन, उसके बाद है पंडित रवी शंकरशुकल, फिर है सीकासार उसके बाद है जोक, तो इस प्रश्न को सॉल कर लेते हैं, हम मैप के मार्धियम से, तो ध्यान रखना, इस राइपुर जिले में, एक परियोजना है, क्या नाम है, तो नाम है, पेनरावन, इस परियोजना को ध्यान में रखना, यह है किस पे, तो कोलहान नाले पे, किस नाल बतादू इसी परियोजना का नाम रखा गया है लखनलाल मिश्र के नाम पे पंडित लखनलाल मिश्र नाम है इस पेंडरावन परियोजना का अब इस राइपुर संभाग में एक जिला है नाम धमतरी धमतरी पर महानदी पर एक परियोजना नाम है क्या तो नाम है पंडित को हम गंगरेल बांध के नाम से भी जानते हैं इसके बाद है हमारा गरिया बंजला इस गरिया बंजले में पैरी नदीप पर वांद है नाम है जोक परियोजना जो है वह बलोदा बाजार में है तो अब वापिस आ जाते हैं किस पे तो प्रश्न पे है तो देखिए पेंडरावन मैंने बताया कहा है तो रायपुर में पंडित रवीशंकर शुक्ल परियोजना हमने देख लिया धमतरी में है C का सार है गरिया बंद में और जोक है कहां तो बलोदा बजार अब पेरिंग कर ले तो क्या आ गया तो आ गया A2 फिर है B1 उसके बाद है C3 और उसके बाद है D4 तो A2, B1, C3 और D4 अगर option से मिलान करें तो देखिए option नंबर B में ही दिया है A2, B1, C3 और D4 और इसी लिए option B जो है वह हमारे चौथे प्रश्न का सही उत्तर है तो यह हो गया हमारा चौथा प्रश्न इसके बाद हमाज आते हैं अपने पाँचवे प्रश्न पे निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है सिरपुर महानदी के तटपर स्थित है दूसरा कथन है सिरपुर का लक्ष्वन मंदिर वास्तव में भगवान विश्नू का मंदिर है तीसरा कथन है सिरपुर का प्राची नाम चित्रांग्द पुर्था और चौथा कथन है यह महाशिवगुप्त बालरजुन की राजधानी थी तो यह जो है यह है चात्तिस गड़ का महा समुझला अब इस जिले में इसके अलावा मैंने एक नदी भी बताई थी इस सम्भाग में नाम क्या था तो महा नदी धमतरी से निकलती है और यह जो नदी है कहलाती है चात्तिस गड़ की जीवन रेका और इस महा नदी के तटपर, इस महा समुन्द जिले में एक प्राचीन पुरा तात्विक्स्थल नाम है क्या तो नाम है सिरपुर क्या नाम है तो नाम है सिरपुर अच्छा अब सिरपुर के संदर्ब में बता दूँ सबसे पहले तो आप जान गए कि यहां महानदी के तटपर है दूसरी वाद बता दूँ इसका प्राचीम नाम क्या था तो नाम था चित्रांद तो क्यों था ऐसा नाम तो असल में यह राजधानी थी भब्रु वाहन और भब्रु वाहन की मा का नाम था चित्रांदा पिता का नाम था अर्जुन तो अर्जुन और चित्रांग्डा के पुत्र भब्रु वाहन की राजधानी नाम क्या था तो चित्रांग्दपुर इसके अलावा बता दूं कि 36 गड़ का एक वंश नाम है क्या तो पांडु वंश और इस पांडु वंश में एक बहुत फेमस राजा क्या नाम महाशिवगुप्त बालरजुन और इन ही महाशिवगुप्त बालरजुन की राजधानी थी सिर्पुर साथ ही बता दूं इसी सिर्पुर में है फेमस लाल इटो से बना लक्षमन मंदिर कौन सा मंदिर तो लक्षम यह जो लक्ष्मन मंदिर है इसके संदर्ब में एक प्रश्ण बार-बार पूछा जाता है लालीटों से बना मंदिर तो ध्यान रखना लक्ष्मन मंदिर और यह जो लक्ष्मन मंदिर है असल में 21 भगवान का मंदिर है तो ध्यान रखना यह विश्णुजी का मंदिर है तो व यह बात भी मैंने आपको बताई कि यह बिल्कुल सत्य है, तीसरा स्टेटमेंट कहता है, सिरपुर का प्राची नाम चतरांग्दपुर था, यह बात भी मैंने बता दी है, चौर्था स्टेटमेंट कहता है, यह महाशिव गुप्त बालर्जुन की रासधानी थी, तो यह भी बात मैं आप सभी को बता चुका हूँ, मतलब इस कंडिशन में जो चारो कथन एक, दो, तीन, चार दिये हैं, वे सब सही हैं, अब हमें प्रश्ण में क्या करना था, बताना था कौन से कथन सही हैं, तो असल में देखा जाए, तो उप्रोक्त जितने भी कथन हैं, वे सब सही ह तो answer क्या होना चाहिए, तो answer होना चाहिए, option C, उप्रोक्त सभी, और इसी लिए इस 5 वे प्रश्ण का सही उत्तर है, option number C, अब हम आजाते हैं, अपने 6 वे प्रश्ण में, निम्न में से कौन सी नदी, महा नदी की दक्ष्ण वर्ती सहायक नदी है, अब देखिए, पहली है शिवनात, दूसरी हस्देव, फिर है, मान, फिर है, पैरी, फिर है, जोक, फिर है, ला, तो map में हम फिर से plot कर ले नदीों को, तो सबसे पहले हम महा नदी को देखी चुके हैं, तो यह हो गई कौन सी नदी, तो महा नदी, शिवनात की बात करूँ, तो शिवनात बता ही इसका उध्गम है और आकर शिवरी नारायन में मिल जाती है किस से तो महा नदी से इसके बाद एक नदी देखी थी हस्देव उध्गम क्या था तो उध्गम था इसका कोरिया जिले में से कैमूर चोकी इसके बाद एक और नदी देखी थी मांड मांड नदी जो है उदगम क्या था तो गड़ पहाड मैन पाट यह था उदगम मांड नदी का अब अगर बात करूँ पैरी नदी की तो अभी अभी देखा है हमने कि यह जो पैरी नदी है इस पैरी नदी का उदगम कहां से तो भाटी गड़ उसके बाद है जोक नदी अब यह जो जोक नदी है उदगम इसका जो है वह है सोन बेरा का पठार और लात नदी जो है मैं आप को बता चुका हूँ लात नदी इस नदी का उदगम जो है वह है रदन परवत आप देखिए यहां पर हम दो त्रिवेणी संगम भी देख पा रहे हैं एक है कहां पर तो शिवनाथ महा नदी और जोक नदी का शिवरी नारायन में और महा नदी मांड और लात नदी का में तो महा नदी शिवनाथ और जोक का शिवरी नारायन और महा नदी मांड और लात का चंदरपुर में अब पूछा गया है कौन-कौन सी दक्षण वरती सहायक नदियां है तो देखिए दक्षण वरती मतलब दक्षण की ओर से आ रही है तो दक्षण की ओर से कौन-कौन स सहायक नदिया, जो की दी है किसमें, तो D में, E में और F में, तो सही आंसर क्या होना चाहिए, तो ऐसा option जो कहें DEF, तो देखिए option C में दिया है DEF, और इसी लिए option C जो है, यह हमारे छटवे प्रशन का सही उत्तर है, इसके बाद हम आज आते हैं अपने साथवे प्रशन के, साथवा प्रशन है, मोहरेंगा प्राकृतिक सफारी या इसे कह सकते हैं नेचर सफारी, रायपुर जिले में स्थित है, तो बिल्कुल सही बात है, मोहरेंगा नेचर सफारी जो है, रायपुर जिले में स्थित है, सेकेंड स्टेटमेंट है, इसे इंदरा प्रिदर्षनी न प्रश्ण में टाइगर रिजर्व के रूप में विक्सित किया जाएगा तो ऐसी किसी भी प्रकार की कोई गोशना नहीं की गई है। जहां एक और जिले हैं दूसरे और हैं मंदिर। अब जिलों में क्या है तो पहला गरियावन, दूसरा रायपूर, फिर है महासमुन, फिर है धमतरी। मंदिरों में क्या है तो है कुलेश्वर महादेव, गंदेश्वर महादेव, कन्या कुमारी मंदिर और भूतेश्वर इस राइपुर संभाग में एक जिला है जिसका नाम है धमतरी और इस धमतरी में ध्यान रखना है कुलेश वर महादेव मंदिर अब यहाँ पे आप लोगा धिमाग ठनक गया होगा कि जब आप प्राजिन जाते हैं तो नदी के बीच में जो आप कुलेश वर महादेव का मंदिर देखते हैं वह तो असल में गरिया बन जिले में है वो थोड़ी न धमतरी जिले में है तो असल में आपको ध्यान रखना है क यह धमतरी जिले के नवा गाउं के अंतरगत आता है किसके अंतरगत आता है धमतरी जिले के नवा गाउं के अंतरगत कभी भी कुलेश वर महादेव आपके दिमाग में आए तो गरिया बन जिले के जगा आपका दिमाग जो है तुरंत धमतरी जिले की ओर जाना चाहिए ठी अब अगला बात करूँ मैं भूतेश्वर महादेवमंदिर के परिपेक्ष में, तो इस गर्या बन जिले में है क्या? तो भूतेश्वर महादेवमंदिर, इसके अलावा इस महासमुन जिले में हमने सिर्पुर देखा था और सिर्पुर में ही है क्या तो गंधेश्वर महा देव मंदर और इस राइपुर जिले में है चंखुरी और चंखुरी में है क्या तो कन्या कुमारी कौन सा मंदर तो कन्या कुमारी अब प्रश्ट पर वापिस आएं तो गरियाबंद में हमने क्या देखा तो देखा भूतेश्वर महादेव, राइपुर में क्या देखा तो हमने देखा कन्या कुमारी मंदर महासमुन में देखा है हमने क्या, तो गंधेश्वर महादेव, धमतरी में देखा है कुलेश्वर महादेव, अब अगर हम पेरिंग क उसके बाद है C2 और अंततह है D1 अब अगर मिलान किया जाए इसका options के साथ तो देखिए option D में दिया है A4, B3, C2 और D1 और इसलिए यह जो option D है यह हमारे आठवे प्रश्न का सही उत्तर तो यह हो गया हमारा आठवा प्रश्न अब है हमारा नववा प्रश्न नववे प्रश जिले है तो दूसरे ओर हैं पुरा तात्विक स्थल अब देखिए जिले हैं बलोदा बजा राइपूर महा समूंद और धमतरी पुरा तात्विक के तटके बहुत नजदीक है एक पुरा तात्विक स्थल जिसका नाम है क्या तो लीलर है और इस बलोदा बजार जिले के पलारी विकासखंड में है Sis देवरी जो की फिर से एक पुरा तात्विक स्थन है तो हमने क्या देखा रिवा राइपुर में लीलर धमतरी में सिर्पुर महा समुण जिले में है और Sis देवरी जो है वह बलोधा बजार जिले अब अगर आजा है वापस प्रश्टूपे तो बलोदा बजार से मिला सकते हैं सिस्देवरी को, राइपुर से लीलर को, महा समुन से सिरपुर और धमतरी से लीलर को अब देखें पेर्स क्या बन गए तो A3 इसके अलावा है B1 फिर है C2 और है D4 ठीक है, तो हमने क्या देख लिया A3, B1, C2 और D4 जो है, वह है सही पेर्ट अब अगर ऑप्शन को देखें, तो ऑप्शन C में ही दिया है A3, B1, C2 और D4 और इसी लिए ऑप्शन C जो है, वह सही उत्तर होने वाला है हमारे इस नवे प्रश्टता अब अंतता है हमारा दसवा प्शन, जिसमें एक और जिले हैं और दूसरे और हैं वन्यजीव अभ्ध्यारण जिलों में देखिए क्या है, तो सूरजपुर फिर है गरियाबन, फिर है महासमन, फिर है धमतरी वन्यजीव अभ्यारणों में है तमोर पिंगला फिर है उदंती फिर है बारनवा पारा उसके बाद है सीता नदी अब अगर मिलान किया जाए तो इस वीडियो सीरीज में कई बार हम डिसकस कर चुके हैं कि सूरजपुर जो है उसी जिले में है तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण और आपको बता दूँ धमतरी में भी हम देख चुके हैं सीता नदी वन्यजीव अभ्यारण को ध्यान में रखना है कि गरियाबंध जिले में है उदंती वन्यजीव अभ्यारण और महासमून जिले में है बारनवा पारा देखिए बारनवा पारा आपको बहुत जगा बलोदा बजार जिला भी देखने को मिलेगा PSC already महासमुन answer ले चुका है इसलिए मैं आपको महासमुन बता रहा हूँ ठीक है तो सूरजपूर, तमूर, पिंगला, गरियाबन, उदन्ती महासमुन, बारनवा, पारा और धमतरी आपको लेना है सीता नदी, वनजीव, अभ्यारण के परिपेक्ष में अब पेरिंग कर दो, यह तो क्या बन गया A1, B2, C3 और D4 अब अगर इसका मिलान करें ओप्षिन में तो देखिए ओप्षिन A में ही दिया है A1, B2, C3 और D4 और इसलिए ओप्षिन A जो है वह आपके दसवे प्रश्न का सही उतर तो यह थे 36 गड के रायपुर संभाग से 10 कुछ अच्छे और conceptual प्रश्न आप सभी से मेरी मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियो में जिसमें मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ बस्तर संभाग तो I hope मेरे वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू आण टेक केर CGPSC की समपूर्ण तयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले